जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 20 फरवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डेली के Current Affairs जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स को। सो आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आपके ऑल ओवर एग्ज़ाम स्टेट और सेंटर के ऑलमोस्ट कवर होंगे। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें Vijaypath Defence Education में। हमारा हिमाचल पुलिस और SSC MTS का भी कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का 11वां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का 11वां संस्करण जो है ये पश्चिम बंगाल में आयोजित किया जा रहा है। हाल ही में वहाँ पर इलेक्शन होने हैं, तो इसीलिए आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है। नेक्स्ट वन है, कामलया वे नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो हाल ही में एक नई बुक लॉन्च की गई है और उसका नाम है कामलया वे। तो ये लिखी गई है डैन मोरेन के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत ने कितने देशों को कोविड टीकों की आपूर्ति की है? तो हाल ही में भारत के द्वारा जो है वो 25 देशों में कोविड नाइन्टीन के, अ, टीके जो हैं उनकी आपूर्ति स्टार्ट कर दी है। और सबसे पहले अगर पड़ोसी देश की बात करें तो भूटान को सबसे पहले जो है वो सहायता की थी हमारे प्यारे भारत ने। नेक्स्ट वन है, ईरान और किस देश के दो दिवसीय नौसेना अभ्यास में अपना देश भारत शामिल हुआ है? तो ईरान और रूस के जो दो दिवसीय नौसेना अभ्यास होना है उसमें हमारा प्यारा भारत को भी शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोची वाटर मेट्रो के पहले रूट का उद्घाटन किसने किया है? तो पिनराई विजयन ने जो है वो कोची वाटर मेट्रो के पहले रूट का उद्घाटन किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट वन है, किसने, अम, इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म संदेश लॉन्च किया है? तो एनआईसी के द्वारा जो है ये इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया गया। आपको बताना है कि एनआईसी की फुल फॉर्म क्या है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तमिलनाडु सूचना आयोग में राज्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो पी धनसेकरन को जो है वो तमिलनाडु सूचना आयोग में राज्य सूचना आयुक्त बनाया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट वन है, टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? तो तमिलनाडु की जो राज्य सरकार है उन, उनके साथ टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स ने एक नई डील की है।
नेक्स्ट वन है, किस राज्य सरकार ने R T P C R test को अनिवार्य कर दिया है? तो ये जो हमारा टेस्ट है R T P C R, ये कोरोना जो है उसको चेक करवाने का ये टेस्ट है जिसको R T P C R के नाम से जाना जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा और कर्नाटक की सरकार ने इसे कंपलसरी कर दिया गया है। नेक्स्ट वन है, महेंद्र सिंह कान्याल को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीरिया में जो है महेंद्र सिंह कान्याल को नया राजदूत बनाया गया है। नेक्स्ट वन है, किसे Skoch chief minister of the year से सम्मानित किया गया है? तो वाई एस जगमोहन रेड्डी को जो है वो Skoch chief minister of the year से सम्मानित किया गया है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वाई एस जगमोहन रेड्डी भारत के किस राज्य के चीफ मिनिस्टर मतलब कि मुख्यमंत्री हैं। लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का, एडीबी ने अस्पताल की श्रृंखला मेदांता को कितने करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है? तो एडीबी के द्वारा जो है 100 करोड़ रुपए की घोषणा की है मेदांता को देने के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए भी। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, job alert और एचपी पुलिस जीके के नोट्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, या फिर ये जो हमारा व्हाट्सएप का नंबर है, इस नंबर के ऊपर भी आप मैसेज करके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। सो, हमारा एमटीएस और एचपी पुलिस का एडवांस बैच भी स्टार्ट है, उसको भी आप Vijaypath Defence Education में ज्वाइन कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।